Hello guys, welcome to ARUNEKHASTUDY. Guys, आज हम स्टैटिक जी के सीरीज़ में गांधी जी से जुड़े सभी आंदोलनों को याद करेंगे और समझेंगे। और याद करने के लिए मैंने एक बहुत अच्छा ट्रिक भी आप लाया है और वो ट्रिक आपको एंड में मिलेगा। पहले हम उन आंदोलन को समझेंगे और देखेंगे कि क्या हुआ था, कब हुआ था, क्यों हुआ था। और वो देखने के बाद जब सारे आंदोलन हो जाएंगे फिर हम एक शानदार से ट्रिक से उसे याद करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ARUNEKHASTUDY का Telegram, Instagram और फेसबुक तीनों पर यहाँ पे इसका चैनल और पेज जो भी बोल सकते हैं आप है यहाँ पे, और उस सब का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप जल्दी से जाके उसको भी फॉलो कर लें। और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और शेयर तो भाई ज़रूर करना। शेयर तो जो मिले सबको शेयर करते रहो, क्योंकि ये बहुत काम की चीज़ है, हर एग्ज़ाम में पूछे जाने वाली चीज़ है, तो इसको शेयर ज़रूर करो, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो गांधी जी सबसे पहले, जब पहले ये बता दूं कि गांधी जी पहले साउथ अफ्रीका में बहुत कुछ उधर मूवमेंट करके आए हुए थे, काफ़ी उधर सेलिब्रिटी के टाइप हो चुके थे ये गांधी जी उस समय। उसके बाद ये इंडिया आए और इंडिया आए तो एक सेलिब्रिटी वाला इमेज इनका हो चुका था ऑलरेडी, तब ये इंडिया पहुँचे थे। इंडिया आए तो इंडिया में ये अपना मतलब एक्शन स्टंट शुरू कर दिया इंडिया में भी। तो उसके बाद एक लखनऊ में इनको राजकुमार शुक्ल नाम के एक किसान मिले, उन्होंने चंपारण इनको इनवाइट किया। तो चंपारण में ऐसा हुआ था कि इंडो इंडिगो यानी नील की खेती करवाई जा रही थी वहाँ पे। तो नील की खेती ऐसी तरीके से करवाई जाती थी, एक सिस्टम ला दिया था ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, तीन कठिया सिस्टम। इसमें तीन बटे बीस, तीन three upon twenty part of land, मतलब तीन बटे बीस भाग जो होगा ज़मीन का, उसमें आपको नील की खेती करनी होगी, ठीक है। अच्छा, नील की खेती करने से होता क्या है, ज़मीन खराब होता है, ज़मीन की फर्टिलिटी कम हो जाती है। तो एक चीज़ वो, और दूसरी चीज़ क्या थी कि वो नील वो खुद ले लेंगे और उसका कोई पैसा नहीं देंगे, बदले में टैक्स भी लग जाता था किसानों का। तो अब इससे प्रॉब्लम हो रही थी किसानों को। भाई मान लीजिए आपकी ज़मीन कुछ तो ऐसे ही चली जा रही है और वो बंजर भी होते जा रही है। मान लो अभी यहाँ ये ज़मीन बंजर हो गई, कल वो ज़मीन बंजर हो जाएगी। तो ये बहुत मतलब गड़बड़ सिस्टम था, ये बहुत ख़राब सा सिस्टम था। तो इसके लिए राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी से बात की। गांधी जी चंपारण पहुँचे 1917 में, और चंपारण पहुँच के किसानों से बात किया और वहाँ पे इन्होंने अपना मूवमेंट एक चंपारण सत्याग्रह नाम से शुरू कर दिया।
मूवमेंट में बहुत कुछ हुआ, अरेस्ट भी हुए थे और भी बहुत मास मूवमेंट हो चुका था ये, लेकिन गांधी जी इसमें सक्सेसफुल रहे थे। ठीक है, तो सबसे पहला अगर कोई सत्याग्रह या मूवमेंट किए गांधी जी इंडिया में तो वो था चंपारण सत्याग्रह। उसके बाद इन्होंने खेड़ा सत्याग्रह किया। इसमें क्या हुआ था, गुजरात के खेड़ा जिला में ये गए थे। वहाँ पे वहाँ पे किसानों का जो टैक्स का सिस्टम था वो कुछ गड़बड़ था, तो वहाँ पे ये किसानों के लिए आंदोलन किए उनके सपोर्ट में। वहाँ पे आ, खेती सही से नहीं हुई थी, कुछ आ, ऐसी आपदा आ गई थी कि खेती नहीं हो पाई थी और उस पर टैक्स वो लोग अंग्रेज़ सरकार टैक्स मांगे जा रही थी, तो इसके लिए इन्होंने वहाँ पे किसानों का समर्थन करते हुए आंदोलन किया था। तो ये 1917 से 1918 के बीच में ये हुआ था। एग्ज़ाम में आपसे 1918 ही देगा एग्ज़ाम में, ठीक है। तो ये खेड़ा सत्याग्रह हुआ। उसके बाद इन्होंने अहमदाबाद पहुंचा, वहाँ पे मील के वर्कर के साथ मिलके एक आंदोलन किया। वहाँ पे क्या हुआ था कि अहमदाबाद में प्लेग आ गया था और वहाँ पे अहमदाबाद में जो मील था वो मील वर्कर्स को प्लेग बोनस देता था पहले, और उस साल प्लेग आया तो मिल वर्कर बोले, मिल के जो ओनर्स थे वो बोल दिए कि प्लेग का बोनस भी नहीं मिलेगा और आपकी सैलरी से थोड़ी बहुत कटौती भी होगी। तो इस पे वहाँ पे जो मिल वर्कर थे वो आंदोलन कर दिए। तो गांधी जी वहाँ पे, अब अब तक गांधी जी यहाँ पे इंडिया में सुपरस्टार हो चुके थे, एकदम हीरो वाली क्वालिटी आ चुकी थी, पूरा एकदम हीरो हो गए थे यहाँ पे। गांधी जी पहुँचे वहाँ पे, बोले कि एकदम डटे रहो, नॉन वायलेंस आंदोलन करो, अहिंसा वाले आंदोलन हो गए और सैलरी में 35% की इजाफा मांगो। ऐसा करके इन्होंने आंदोलन वहाँ पे किया। तो ये आंदोलन वहाँ ने वहाँ पे अहमदाबाद में गांधी जी किए। फिर उसके बाद ये थे तो इन इन्होंने खिलाफत मूवमेंट किया। खिलाफत मूवमेंट थोड़ा अलग तरीके का मूवमेंट था। इसमें हुआ क्या था कि ओटोमन अंपायर, जो तुर्की का ओटोमन अंपायर था, उस पर अंग्रेजों ने कब्जा कर लिया। और ओटोमन अंपायर में होता था खलीफा, जो वहाँ का राजा होता था उसको खलीफा बोला जाता था। तो वो खलीफा की कुर्सी चली गई। अब भाई वो सोच रहे थे कि अब ये तो सही नहीं हुआ, ओटोमन अंपायर खलीफा का होता है। तो वहाँ पे वो लोग सोचे कि हम लोग इनके अगेंस्ट कुछ करेंगे, ब्रिटिश के अगेंस्ट लड़ेंगे हम। तो हुआ कि गांधी जी एक हैं सुपरस्टार, वो एकदम अपना मूवमेंट जो भी कर रहे हैं सक्सेसफुल हो रहा है। तो हुआ कि चलो भाई इंडिया में बात करते हैं गांधी जी से।
तो उधर से एक इनका दूत आया, ओटोमन अंपायर का जो उस समय खलीफा थे उनका एक दूत आया इंडिया। और वो दूत आया तो यहाँ पे इंडिया में मोहम्मद अली और शौकत अली दो भाई थे और इन्हीं से मिला वो, इन्हीं से बात किया, कुछ रिलीजियस पर्पस भी बताया, कुछ रिलीजियस बेनिफिट भी बताया और भी बहुत सारे चीज़ बताए। तो हुआ कि ठीक है खिलाफत मूवमेंट होगा एक। तो खिलाफत मूवमेंट इनिशिएट मोहम्मद अली और शौकत अली ही ने की, की, किया था, लेकिन इसको एक बड़ा मूवमेंट बनाना था, इसके लिए कुछ बड़ा करना चाहिए तो मतलब कुछ ऐसा करो जो इसको बड़ा कर सके। तो बड़ा करने के लिए एक ही उस समय था कि चलो भाई यहाँ जो सुपरस्टार है उनको अपने मूवमेंट में ऐड कर लो। तो हमारे सुपरस्टार उस समय गांधी जी थे, तो गांधी जी को हेड बना दिया गया इस मूवमेंट का और गांधी जी इसके हेड हो गए और ये मूवमेंट शुरू हो गया। बाद में इसी मूवमेंट को, ये 1920 में हुआ था, 1920 में ही नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन शुरू हुआ। खिलाफत मूवमेंट को भी उसी में जोड़ लिया गया था। अच्छा, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में क्या कारण था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का? तो एक तो रॉलेट एक्ट था और दूसरा सबसे बड़ा कारण जालियांवाला बाग हत्याकांड। इसके बाद गांधी जी एकदम सोच लिए कि नहीं ये अब बहुत हो चुका, अब एक होगा बड़ी आंदोलन। अब इसमें क्या किया कि एकदम बोले थे कि नॉन वायलेंस, कोई वायलेंस नहीं होगा, नॉन वायलेंस आंदोलन करेंगे, नॉन वायलेंस मूवमेंट होगा। और इसी में इन्होंने पूर्ण स्वराज की बात कही थी, इसी में स्वदेशी मूवमेंट भी लाया था इन्होंने, ये सब उसी इसी मूवमेंट में हुआ था। और ये बहुत अच्छा चल रहा था, मतलब सही था ये मूवमेंट, ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट था, सॉरी नॉन वायलेंस मूवमेंट था, लेकिन ये फेल हो गया। फेल क्यों हुआ कि 1922 में गोरखपुर के पास एक जगह है चौरा चौड़ी, और वहाँ पे क्या हुआ कि वहाँ के लोग, आंदोलन से जुड़े लोग, पुलिस वाले पे अटैक कर दिए, ब्रिटिश पुलिस पे अटैक कर दिया, वहाँ के थाना में आग लगा दिए, जिससे बहुत सारे पुलिस वाले उसमें जल के मर गए थे। अब वहाँ पे हो गया एक हत्याकांड। अब गांधी जी जब सुने कि वहाँ पे कर दिया हत्याकांड, मतलब हिंसा हो गया, गांधी जी गुस्से में ये मूवमेंट बंद कर दिए उसी समय। तो ये मूवमेंट वहीं पे जाके फेल हो गया। इसके बाद फिर एक 1930 में गांधी जी मूवमेंट किए, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। और इसमें क्या किया, इसमें इन्होंने, इसको डांडी मार्च भी बोला जाता है या सॉल्ट सत्याग्रह भी बोला जाता है। इसमें इन्होंने साबरमती आश्रम से डांडी तक इन्होंने मार्च किया, पैदल यात्रा की, पैदल यात्रा। और छः अप्रैल, छः अप्रैल 1930 को इन्होंने डांडी में नमक बनाया और इस आंदोलन को दिखाया वहाँ पे। तो ये डांडी मार्च में ये हुआ था, ये भी काफ़ी अच्छा मूवमेंट चला था, बहुत ही सही गया था ये भी। इसके बाद हुआ था क्विट इंडिया मूवमेंट, ये आया था 1942 में।
और इसी मूवमेंट में गांधी जी ने नारा दिया था डू और डाई, करो या मरो का नारा देके, और ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ था। लेकिन ये मूवमेंट भी फेल हो गया ड्यू टू क्रिप्स प्रपोजल, उसी के कारण ये मूवमेंट हो गया फेल। तो यहाँ तक गांधी जी ने अपना अपना मूवमेंट, मतलब गांधी जी से जुड़ा जो मूवमेंट है जिसमें गांधी जी का अच्छा रोल है, ये सारे मूवमेंट थे। ये सात मूवमेंट, सात रेवोल्यूशन जो है जो गांधी जी से जुड़े हुए थे। अब इनको याद करने के लिए एक बहुत ही अच्छा ट्रिक है, तो आइए वो भी ट्रिक देख लेते हैं। ट्रिक है, गांधी जी चंपारण और खेड़ा होते हुए अहमदाबाद पहुंचे। वहां सबके खिलाफ जाकर असहयोग दांडी मार्च कर अंग्रेजों को बोले भारत छोड़ो। ट्रिक क्या है? गांधी जी चंपारण और खेड़ा होते हुए अहमदाबाद पहुंचे, वहां सबके खिलाफ जाकर असहयोग दांडी मार्च कर अंग्रेजों को बोले भारत छोड़ो। तो सबसे पहले मूवमेंट हुआ था चंपारण मूवमेंट, कब हुआ था? 1917 में। उसके बाद हुआ था खेड़ा मूवमेंट, ये हुआ था 1918 में। फिर अहमदाबाद मिल स्ट्राइक जो 1918 में ही हुआ था। फिर हुआ खिलाफ, तो खिलाफ से हो गया खिलाफत मूवमेंट, खिलाफत मूवमेंट हुआ था 1920 में। उसके बाद है असहयोग, असहयोग से असहयोग आंदोलन जो नॉन को नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हुआ था, वो कब हुआ था? 1920 में। फिर दांडी मार्च, दांडी मार्च की किसका नाम, मतलब सिविल डिसोबीडियंस को ही दांडी मार्च भी बोला जाता है, वो कब हुआ था? 1930 में। और लास्ट जो हुआ था भारत छोड़ो आंदोलन, क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में। तो ये है गांधी जी से जुड़े कुछ आंदोलन जो इस ट्रिक से हम याद कर सकते हैं। ठीक है, तो यही थी आज की कहानी। और जो लोग वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ लाइक कर दे और शेयर ज़रूर करना। जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, telegram channel ज़रूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे स्टडी मटेरियल मिलते रहता है और पीडीएफ्स मिलता है। तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।